अस्सलाम अलेकुम जी क्या हाल चाल है आप सब का आप सब लोग ठीक होंगे अलहमदुलिल्ला मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ वेलकम बैक टू मैं यूट्यूब चैनल तो आज मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों से फेस टू फेस बात की जाए तो आज मैं जाने लगी हूँ अपनी फुपो की घर और वहाँ है मिलाद शिरीफ वहाँ मैं इनवाइटिड हूँ तो चले मैं आपनों को भी साथ लेकर चलती हूँ मैं तयार तो हो गई हूँ और अब बस टाइम एक बच के पांच मिनट हो गया है और मुझे जाना है बारा बजी का था और उनके खर टाइम से मिलाद खतम भी हो जाता है इसलिए मुझे आँ टाइम से पहुंचना है और कुछ आज मेरी किचन की बारी भी थी मैंने सुबा उटके अपने सारे काम खतम कर ली है और अल्हा के शुकरया अज संडे था तो जानब भी घर थी वरना अगर संडे ना होता तो जानब ने आना था उसका स्कूल को देख ना और टूशन तो से मैं लाजबी भेजना होता है तो आज संडे है और बस में तयार हो गई है अब मैं जाने लगी हूँ इंशाला आपको भी मैं साथ सारा मिलाज शरीफ दिखाऊंगी सो स्टे ट्यून्ड मैं अपने घर से त्यार होकर अपनी अम्मी के घर आ गई हूँ मेरी और मेरी फुपो का जो घर है वो एक घली का ही फासला है तो यहां मैं अभी अपनी अम्मी को लोंगी और फिर मैं उनके साथ जाओंगी अच्छा यहां मैं आपको दिखाने लगी हैं ड्रेसे जो मैंने और जैनब ने पहने थे जैनब को मैंने पैंट शिट पिना दी थी मुझे पोलो शिर्ट बहुत अच्छी लगती हैं और यह मैंने मिनी वाइनिर से ली थी जैनब की और पैंट मैंने रोलोवर से ली थी, रोलोवर की सेल में ली थी, मुझे काफी अच्छी प्राइस में मिल गई थी इसके बाद जी, ये मेरा ड्रेस है, आई थिंग ये मैं आप लों को पहले भी दिखा चुकी हूँ और ये ड्रेस मैंने एड पे पहना था, छोटी एड पे, और ये सिफाइर का ड्रेस है उन दिनों ये कलर बहुत इन था, औरेंच कलर, और मुझे देखते हैं ये ड्रेस बहुत जाता पसंद आया था इसके गले पे लोवस मैंने खुद बन वा लिये थे इसके साथ मैंने ये बैग करी कर लिया था, इस बैग इस फ्रम गुल एहमद, और ये जिस लव दिस बैग, बन अफ माइ फेवरिट बैग्ज मैंने एक रात पहले ही तैयारी कर ली थी, मैं इसी तरह और्गिनाइज रहना पसंद करती हूँ, ताकि नेक्स टेम मुझे कोई परशानी नहीं हो, मैं एजी हो जाओ और यहां पर मैं करने लगी थी थोड़ी सी सकिन केर, वैसे तो शीट मास्क मैं मेक अप से 15-20 मिनट पहले यूज करती हूँ, लेकिन यहां मैं एक रात पहले यूज कर रही थी नेक्स फीक से मेरी कजन की शादी स्टार्ट है और मैंने सोचा हुआ था कि मैं शादी से कुछ दिन पहले सेलॉन जाओंगी और मेरी आईब्रोज पे भी काफी जादा बड़ी हुई थी, मुझे आईब्रोज वैसे भी जादा ग्रो करके बनवाना अच्छा लगता है सेलॉन जाने की ज़रूरत थी लेकिन फिल्हाल में घर पी थोड़ी स्किन केर करी थी, इस तरह के पॉड़क्स चोटे मोटे मैंने रखे होते हैं ताके कहीं एमर्जिंसी जाना पड़ जाए और तो मैं इन्हें यूज़ कर सको मिनीसो की शीट मास्ट बहुत अच्छे लगते हैं मुझे, मेरे मोस्ट फेवरिट हैं इससे इंस्टेंट ग्लो आ जाता है, इस्पेशली आपकी नोस पर, आपकी चीग मौन्स पर अनिवेज, यहां मैं और जैनब तयार हो गए थे और हम लोग बस निकलने लगे थे and here is my look, I just can't compromise on my looks, मुझे each and everything complete चाहिए होती है और इसके लिए मैं जिद्दो जहत भी करती हूं and obviously I can't forget my watch, my look is always incomplete without my watch जाम गिया मुरादा, खाय अक्रो पढ़ गे ला इलाहा, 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 इलाहा जदु शहर मदीने, Allah सब जाईए, आमीन, बाल बाल जाईए, साठे जिद्दु नावारा जिद्दु जदु शहर मदीने, Allah सब जाईए जा मांगे पीन सुना मांगे फिर पढ़ के दुरूद पजा मांगे पढ़ के ला इलाहा, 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 तो ये था मिलाद शरीफ और मैंने सारा शूट नहीं किया था क्योंकि सारा शूट करना पॉसिबल भी नहीं था So I just recorded a few clips for you guys ताके आप लोग भी सुन सकें बहुत मज़ा आया बहुत अच्छा मिलाथ था अलहमदलिल्ला और काफी देर बाद हम लोग एकठे हुए थे और वो होता है ना एक शादी पे या आपके खर कोई इस तरह का get together हो तो cousins का एक अलग टेबल लगता है हम cousins काफी देर बाद मिलते हैं और सब अपनी पनी लाइफ में मस्रूफ हो गए में हैं तो इस अलवेज अपलेजर मीटिंग माइ cousins अलहमदलिल्ला काफी अच्छा टाइम स्पेंड हो जाता है और इस तरह की get together मुझे अच्छे भी बहुत लगते हैं जिन्होंने मेरे व्लॉग्स को बहुत जादे अप्रिशेट की और मुझे इतनी खुश हुई कि आप सब मेरे व्लॉग्स देखती है थाइंक यू सो मच इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहें मिलते हैं इन्शालला ताला नेक्स व्लॉग में तब तक अपना ख्याल रुकिएगा अल्हाफिज